हलो फ्रैंड्स, वेलकम टू अमृत वाइस चैनल, मैं आपके लिए रोज रोज नए नए वीडियो लेकर आने की कोशिश करता हूँ, जिससे आपके अंदर एवार्नेस पनी रहे और हमारा भरत जागरूप हो सके हैं तो आईए देखते हैं, आज कल देश के देश में मीडिया पर कैसी चर्चाएं चल रही हैं, क्या कि साम सच मुछ प्रोटेस्ट कर रहे हैं या उन से जूट बोलकर प्रोटेस्ट करवाया जा रहा है, ये सब क्या है, आईए देखते हैं, क्या कोई शक्ती ऐसा नहीं चाहती क हमारा भारत अखंडित रह सके एक रह सके प्लीज हमारे चैनल हमरे प्लाइस चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक करिए थैंक यू ना भी प्रेजिट हो तो आप प्रेजिट कह सकते हैं मगर कोशिश यही ऐसी इंपीच्मेंट ट्राइल की को उन से ये टाइटल भी छीन लिया जाए हम वही वीडियो क्लिप आज के शो में आपके साथ दोबारा शेर कर रहे हैं Has the Minister or the Prime Minister phoned Prime Minister Modi to ask if we could get vaccines from India? Well, thank you for that question. I am in regular communication with organizations and countries around the world to secure doses of additional vaccines. Have we phoned Prime Minister Modi? I personally have not phoned Prime Minister Modi and I can't speak for anyone else in our government. Thank you. Does the Minister know if the Prime Minister has reached out to the Indian government? I do not know. Thank you. She doesn't know. That's frightening. तो इस वक दुनिया की फॉर्मेसी है. दुनिया में सबसे ज़्यादा जो वैक्सीन है वो भारत में बनी. भारत बहुत सरे कंट्रीज को मुफ्त भी दे रहा है और बहुत सरे कंट्रीज बाहरें से बाई भी कर रहे हैं. अनने कहा कि नहीं बात चीत हुई. ये बहुत बड़ी ख़बर है जो कैनिडा के सोशल मीडिया पर और जो मुफ्तलिफ पॉलिटिकल सर्कल्स में डेवेट हो रही है। उसमें ये चल रही है। एक और MP रिजाइना से तल्लक रखते हैं स्टैनले वारन। उन्होंने भी इस नहीं देखिये स्क्रीन पे। हमें जो फार्मर प्राम मिनिस्टर स्टीफन हार्पर का जो तल्लक था मुदी और भारत के साथ हमें उस तरह अपने तल्लकात इस्तवार करने चाहिए। बहुत ही बड़ा मैसज है। बहुत ही एहम मैसज है। सिर्फ वैक्सीन की बात नहीं उन्होंने की। उन्होंने का गुड़ क्वेस्टिन मिस मिशल रैंपल हमें उस तरह इस्तवार करने चाहिए भारत के साथ तल्लक जिस तरह हुआ करते थे। यनि इसका मतलब सिर्फ वैक्सीन में नहीं है। यनि जो डिरेल हो रहे हैं कैनिडा इंडिया रिलेशन इसके बा त्रहुत ही जिसे कहते हैं जिसे कहते हैं चर्डिबल जिसेंग जनलिस्त हैं। उन्होंने लिखा खेडिस द वर्स कनेडियन गौनमेंट एवर। Can there be any question? The country is an economic crisis. The house of common is a movie theater. We are shamed in the international community. And the list goes on. Rex Murphy is a very credible name in Canada. He is a very seasoned journalist. He is a very big writer. He has the headline and the subtitle of Joe's whole story. Sadly, what he said, that is the scenario here in Canada. I am not an age racist guy. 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 We are a very good writer. We are a very good writer. We are a very good writer. केनिडियन को जहां कहीं जूरतोगी हम देंगे एक दुनिया की सबसे बड़ी फॉर्मेसी है, वर्ल्ट हेल्थ ओगनिजेशन से लेकर यू एनों तक और दुनिया का कौन सा मुल्क है जो भारत की जो एक बड़ी फॉर्मेसी की हैसियत को नहीं मानता. लेकिन कैनिडा इस तरफ इसलिए नहीं आ रहा कि एक इंबेरिस्मेंट है फार्मर्स के जो पर्टेस हो रहे हैं उस सिल्साह में किनेडियन प्राइम मिनिस्टर ने ना सिर्फ प्राइम मिनिस्टर ने आपोजिशन लीडर्स ने भी बश्यमूल कंसर्वेटिव पार्टी, इंक्लूडिंग कंसर्वेटिव पार्टी, एंट एंड़िपी तो खिर ही है मीस्टर जग्मीТ सिंग् तो लगता ही नहीं कि कैनीडे की कि सी फैडरिल पार्टी के हैड है वो तो लगता है एक ही उनका परसनेल वेंडेटा है anti-India, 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 anti-India मैं anti और anti को दो मुख्लिप प्रणिशेशन में इसलिए बयान कर रहा हूँ जोर देने के लिए कि unfortunately ये हमारी छोकर खेड़ा politics की जो इस हद तक आगे जा चुकी हुई है अब भारत में हमने जो देखा जो भी भी चल रहा है पौटेस उस में जो इमसरिक्शन हुई डिमाक्रेसी पर जो हमला हुआ फॉर्मर्स जो innocent फॉर्मर्स है मैं उनकी कदर करता हूँ उनकी आड में हजारों लोग फॉर्मर्स पौटेस को अब हाई जेक कर चुके हुए हैं वो है भारत की सुर्टाइब और यहां यह सुर्टेयाल है सुपरबाल कल की ही दास्ताइब मिलिएंस और का एड चपता है सुपरबाल के लिए वीडियो एड ता जो चलता है और उसमें क्या ड्रामा नहीं किया गया हैरत होती है कि ये फॉरमर्स का काउस है millions and millions dollars इनको दे रहे हैं allegedly रहाना और इस तरह की जो celebrities हैं जिनको कुछ पता नहीं दुनिया की politics का भारत के ABC का नहीं पता वो ये tweets उनकी जो lobbying firms हैं उनकी tweets आ रही हैं और of course उसमें भी allegedly millions and millions dollars इन वाल में कौन है इसके पीछे चीन है इसके पीछे पाकिस्तान किसी है तक इसके पीछे हो सकता उसके पास अब इतना पैसा भी नहीं रहा लेकिन हर 10-20 million dollars तो वो भी खर्चकारी देंगे अपने propaganda के लिए लेकिन ये 10-20 million dollars से बहुत आगे का खेल जा चुका हुआ है ये जो यहां पर बैठी हुए हरकतें कर रहे हैं मजाग बना रहे हैं फार्मर्स पॉर्टेस को भी अपनी तरफ से millions and millions dollars खर्च कर रहे हैं खालस्तान की बात कर रहे हैं आवाज उठा रहे हैं वहां पे खालस्तान का कुछ नहीं होना हुआ ये मैं आपको दावे से बता सकता हूँ भारत में जो इनकी अपनी सरकारें थी जिनके साथ ये एक्स्ट्रीमिस्ट उस वक्त नहीं एगरी करते थे अब करते हैं एगरी कांगरिस की उस रमाने में कुछ नहीं हुआ अब तो बहुत मजबूत सरकारें हैं और जब ये सरकारें आइंदा ना भी रहेंगी तो भारत बहुत और तरफ जा रहा है लेकिन ये अपना खेल तमाशा यहाँ पे बैठके करने है कुछ लोग हैं जिनके हातों में ये सारी बदमाशी है जो मिलियन्स और मिलियन्स डालर की मैनूवरिंग कर रहे हैं ये कुछ लोग हैं चंद लोग हैं उन्होंने सब को बेवकूफ बनाया हुआ है और जो बिचारे वहाँ पे फॉर्मर्स बैठे हुए हैं वो परशान है वो इनसे भी परशान अब हो रहे है जो को पता चलना है को उनका कास जो भी था वो भी अब खतम हो रहा है उनको गलत प्रापगेंडा किया गया उनको बिल्स के बारे में गलत बताया गया जो फॉर्मर्स बिल्स हैं वो अगर कोई भी पढ़ ले उसको वो फॉर्मर्स के एक्चुली हाक में है लेकिन बदकिसमती से बेंस के आगे बीन कौन बजाये वाली सूर्टेहाल इस वक बनी होई है मगर वो इनके गातों यह जो एक्स्ट्रीमिस्ट है जो मिलियन्स और मिलियन्स डालर का धन्दा करने इनके खातों वो बिचैरे जैसे होता है पुतली तमाशाब बने रहेंगे ये है सुर्ट आल वहाँ पे जब ये रहाना के और इन लोगों के ट्वीट आए और उस पर फिर अक्षे कुमार जी और करिक्टर तंदोलकर जी ने जो फिर ट्वीट्स दिये वो उनका एक भारती हक था उनकी बहुत ही समझ बूज थी उन्हों अकल से बात की अगरचे हम शुक्रिया के साथ कर्टिसी के साथ हम एक चोटा सा वीडियो क्लिप उनका यहां पर पेश करते हैं मुझे लगता है जो नैशनल हीरोज है उन्हें किसी को प्रूफ करने की जरुवत नहीं है वो देश के हित में या देश के विरोध में जब वो कोई स्टैन ले रहे हैं लोकतंत्र हैं हम लोकतंत्र के नाते हम अपनी राय अपना बयान अपना ट्वीट हम कभी भी कर सकते हैं बिंग सेलिबरेटी और बिंग इंडियन हमें उतनी फ्रीडम यह सविधान के अंतरगत दी हुई है कि उसके ओपर कोई रोक नहीं लगा सकता अगर किसी ने उस ट्व चैनलाबिर्टिजन नियक्षे-कुमार हो तंदोल गर अगर आअनों टीट्स दी हैं तो भारत के हीरों बिहैं और भारत के सिटिजन्स भी हुन त हमें पास रख है हम आपकी बात सुन रही हैं, आप अपनी बात करें, तमीज से करें, अकल से करें, हमारी बात भी आप सुनें, तमीज से सुनें, अकल से सुनें, पस यही डायलॉग होता है, यह डायलॉग खतम करना चाहते हैं आप दुनिया से, नहीं खतम होगा यह, mind your language ये मैं इसलिए आपको कह रहा हूँ कि जो मिस्त नव्दीत राना कह रही है वो बिल्कु दरुस्त है इस हद तक बात कि हक है उनको आप ये कहना कि क्यों कर रहे हैं भई वो कर रहे हैं उनकी उपीनियन है आप अपनी ट्वीट कर रहे हैं वो आ रहा है यहां टोरांटो में भी अड्मिंटन में भी रजाइना में भी और वैंकुवर में भी अमरीका में भी बाहर आ रहा है वो ये कह रहे हैं कि इनफ इस इनफ तो यह है सूर्टेहाल अब यहां पर जो डिविसिवनेस बढ़ाई एक्स्टीमिस ऐलिमेंट्स ने उस पर भाटी डाइस्पोरा भी सामने आ रहा है और आवाज उठा रहा है और खुल के कह रहा है कि हम इस तरह की इनसल्ट बेहुर्मती अप्मान नहीं बरदाश करेंगे बिल्कुल उनका भी यह हक है आवाज उठाने का एक्स्टीमिसम बढ़ती चली जा रही है जहालत बढ़ती चली जा रही है इस एक्स्टीमिसम और जहालत के खलाफ उठके खड़ा होना होगा जब खलाफ होने की बात होती है तो हम यहाँ पर आखर में आज के तैजिये में जरूर बात करेंगे इंपीश्मेंट का जो ट्राइल शुरू हुआ है युएस में प्रेज़ेंट ट्रम के खलाफ फॉर्म में प्रेज़ेंट ट्रम के खलाफ वो अपनी जगह पे बहुत ही फ़नी है स्क्रीन शॉट आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख रही है इंटरस्टिंग सिचुएशन है कहते हैं कि ट्रम्प लॉयर्ज अर्ज युए नोट इंसाइट राइट बाइ सेंग फायट लाइक है यह ट्रम के लॉयर्ज कह रहे है यह मैंन से एगरी करता हूँ मैं लेगी प्रेज़ेंट ट्रम का ट्विटर उनकी प्रेस्डेंशी के दिनों में बंद कर दिया यह जो सोशल मीडिया है ये कहने को सोशल मीडिया जिसका काम ये था कि ये सोशलाइजेशन के लिए काम आता था, उस पे खुद ही इन्होंने पालिटिक्स को चलाई, खुद ही इन्होंने पैसा कमाने के लिए, एलेक्शन की मुहमें, तमाम सोशल कंपनियों ने चलाईी सोशल मीडिया की कंपनियों, के 17 यारी 17 सेनिटर्स को खलाफ जाना चाहिए पैजिडेंट ट्रम्प के तभी इंपीश्मेंट होगी लेकिन लग रहे है रहा है कि 5 के करीब उनके खलाफ जाएंगे जिसमें लिस चैनी एक एहम नाम है मिश मिकॉनल एक एहम नाम है बाकी नहीं जाएंगे इंपीश्मेंट तो नहीं होगी लेकिन प्रेजिडेंट टरम्प के खलाफ प्रापगेंडा होगा रिपब्लिकन के खलाफ प्रापगेंडा होगा रिपब्लिकन पार्टी और डिवाइड होगी यह है सूरते हाल वहां पर लेकि भी दूसरे की बात सुनने को तयार नहीं होते हैं हमारा शो आउन एर जाता है तो ये सारे एक्स्ट्रीमिस तूट पड़ते हैं कि भाई ये किसी सूरत हम इसको नहीं चलने देंगे लेकिन आफटर आल कब तक ये अपनी बनमाशियां चलाते रहेंगे ये नहीं चलेगा आपकी बात हम सुनते हैं आपको भी हमारी बात सुनना होगी कर दो